Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गुड मॉर्निंग। तो नाइन अक्टूबर का दिन है, सेवन थर्टी का टाइम हो गया है। सुबह चार बजे से ही उठे हुए हैं। अभी देखिए फिर से बाबू रोने लगा तो फिर मैं आई और उसको पकड़ी और अभी देखी तो उसने पोटी किया था, तभी उसका जो लंगोट बांधते हैं ना वो साफ़ कर देंगे। पोटी नहीं, वो सुसु किया था, मुझे लगा पोटी किया है। तो आज ना सुबह चार बजे से ही ये परेशान करके रखा है। वैसे रात में तो उठता ही है और जब भी उसको भूख लगता है फीड कराने के लिए तो मुझे भी उठना पड़ता है। और सुबह चार बजे से पता नहीं उसको क्या हो गया, इतना ज़्यादा रो रहा है, इतना ज़्यादा रो रहा है ना। और अभी मम्मी घर पे है नहीं, मतलब Mummy Chali Gayi है बुआ के घर। एक मेरी बुआ है बगल की है, तो वैसे देखा जाए तो मेरी दादी लगेगी, मम्मी का बुआ लगेगी। और मम्मी का ना वो पहले का जो बोलते हैं ना साथी संगाती, पहले की दोस्त है वो, तो मम्मी का ना बहुत मन था उनसे मिलने का। तो मैं तो उनको बुआ ही बोलती हूँ, उनकी बेटी मुझे दीदी बोलती है। और बुआ से ना पहले भी बात होता था और कितना बार मुझे भी बोली कि आने के लिए कल्याण जब भी आओगे तो मिलने आना मुझसे। और मैं भी उनको कितना बार बोली कि जब भी आपको टाइम मिले तो मेरे घर पे आइएगा। तो हम दोनों में से कोई अभी एक दूसरे के पास गए नहीं थे। अभी मम्मी आई है तो फिर मम्मी बात की तो आ, मैं तो जा नहीं सकती थी क्योंकि अभी मैं मुझे ट्रैवल करना नहीं है, और इसलिए मम्मी बोली कि आप आइए मिलने के लिए। तो वो लोग आए थे कल, कल था आठ तारीख, तो कल आए थे। और कल मैं सोची ब्लॉगिंग करूँगी, लेकिन कल ऐसे टाइम निकल गया पता ही नहीं चला। और उन लोगों को पता नहीं है कि मेरा यूट्यूब चैनल है और मैंने बताया भी नहीं, क्योंकि हर लोग कंफर्टेबल नहीं होते हैं कैमरे के सामने आने के लिए। तो फिर कभी मौका मिलेगा तो बताऊँगी, बोलूँगी। अगर वो लोग आना चाहेंगे तो ज़रूर आप लोगों से मिलवाऊँगी, नहीं तो मैं <laughs> नहीं मिला सकती हूँ। तो अभी मेरे गांव के या फिर मेरे रिलेटिव के लोग तो इधर है नहीं, बस एक वही बुआ है। और काफ़ी टाइम से मैं भी सोच रही थी उनके पास जाऊँगी, मिलूँगी, भेंट करूँगी उनसे, लेकिन मिलना नहीं हो पा रहा था। लेकिन चलो अभी मम्मी के बहाने वो भी आ गई यहाँ पे, उनसे मिलना भी हो गया। अभी तो आना जाना लगा रहेगा। मैं भी जाऊँगी उनसे मिलने, अभी नहीं जाऊँगी, थ्री मंथ के बाद मैं जाऊँगी। अभी बाबू भी थोड़ा बड़ा हो जाएगा। और अभी देखिए यहाँ पे हस्बैंड ना खाना बना रहे हैं, क्योंकि बाबू इतना परेशान कर रहा था ना, बिल्कुल भी नहीं रह रहा था। तो मैं उस तो मैं सुबह से ही बाबू को रखी हूँ। हस्बैंड बोले कि तुम बाबू को संभालो, मैं खाना बना लूँगा। तो अभी वो ना सब्जी काट के रख लिए हैं, मतलब सब्जी अभी काट ही रहे हैं। आलू गोभी का सब्जी बनाएंगे ग्रेवी वाला, और करेला का भाजी बनाएंगे। और बोले थे दाल बाद में बना लेंगे। और ग्रेवी वाला सब्जी के साथ तो चावल अच्छे से खा लेते हैं, तो दाल की ज़रूरत नहीं है। मुझे अपने लिए बनाना पड़ेगा तो मैं बाद में बना लूँगी। और देखिए थोड़ा देर के लिए ना अभी बाबू को मैंने यहाँ पे रखा, सो गया था वो वैसे। और जैसे ही मैंने बिस्तर पर रखा, बस दस मिनट भी नहीं रहा होगा वो, और फिर से रोने लगा। और मैं सोची चलो अभी सो गया है ना तो थोड़ा मैं अपना बाल बना लेती हूँ और थोड़ा बहुत काम भी कर लेती हूँ, बेड वगैरह ठीक कर लेती हूँ। लेकिन ये फिर से उठ गया और अभी इसको लेके मैं मुझे बैठना पड़ेगा। तो मम्मी ना कल शाम को चली गई थी बुआ के साथ, बुआ भी आई थी और फूफा जी भी आए थे और उनकी छोटी बेटी आई थी। तो सब लोग दोपहर में आए थे, तो फिर नाश्ता वगैरह किए, फिर हम लोग बहुत सारे बातें किए। फिर शाम को लोग निकल गए मम्मी को लेके, मम्मी और सचिन दोनों गया। और उधर मतलब कल्याण यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, कल्याण में ही उनका घर है। तो वो बोले कि मैं मम्मी को घुमा दूँगी उधर। तो मैं सोची चलो मम्मी इसी बहाने थोड़ा घूम लेगी। और अभी तो हम लोग पास इतना टाइम नहीं है कि मम्मी को लेके घुमाएंगे।
नेक्स्ट टाइम आएगी तो मम्मी अच्छे से घूम पाएगी, तब तक मेरा बाबू भी बड़ा हो जाएगा। और अभी मैं ना उसको फीड करा रही हूँ, फीड करा के फिर मैंने उसको सुलाया। फिर मैं सोची चलो अभी बेल्ट लगाते हैं, क्योंकि बेल्ट लगाने के बाद ना काफ़ी कंफर्टेबल फील होता है। जब बेबी रहता है ना तो बेबी बम कितना रहता है ना, और कमर में दर्द रहता है क्योंकि पेट ज़्यादा निकला रहता है उसके लिए। और जब बेबी बाहर आ जाता है ना तो फिर ऐसा लगता है ना जैसे पेट में कुछ है ही नहीं, सपोर्ट ही नहीं मिल रहा है। लेकिन बेल्ट लगाने के बाद ना काफ़ी अच्छा फील होता है, एक सपोर्ट मिलता है और इससे ना पेट अंदर भी रहता है, पेट लटकता नहीं है। तो इसके लिए बेल्ट लगाना बहुत ज़रूरी है आफ्टर डिलीवरी। और मशीन में कपड़े भी लगाए थे तो मशीन में कपड़े भी चेक कर रहे थे और मैं सोची चलो अभी थोड़ा बहुत हस्बैंड का हेल्प कर देते हैं। तो सारे बर्तन जो धोया हुआ था ना ट्रॉली में लगा रही हूँ और अभी तक हस्बैंड का सब्जी काटना हुआ नहीं है। <laughs> तो दो कढ़ाई में ना दोनों सब्जी को छौंक देंगे तो जल्दी जल्दी बन जाएगा और कुकर में ही आज चावल बनाना पड़ेगा। और मैं अपने लिए बाद में रोटी बनाऊंगी। वैसे मम्मी आ जाएगी तो मम्मी बना देगी, क्योंकि मम्मी अभी आने ही वाली है, बात हुआ था मम्मी से तो अभी ट्रेन में बैठ गई है। और अभी देखिए बाबू फिर से उठ गया, थोड़ा देर के लिए वो सोया था, <laughs> मतलब पता नहीं आज इसको क्या हो गया। अभी देखिए तो अभी ना मम्मी आ ही गई है तो मैं सोच चलो अभी दरवाज़ा खोल देती हूँ। और एक फ्रेंड ने बोला था कि जब भी बाहर से कोई आता है ना तो बाबू को छूने मत देना। वैसे मेरे घर में कोई भी नहीं छूता जब तक नहाता नहीं है कोई। और मेरे हस्बैंड तो ऑफिस से आते हैं तो बाबू को रखते भी नहीं है और मम्मी भी नहीं रखती है, सचिन भी नहीं रखता है, वो लोग नहाता है या फिर ज़्यादा देर के लिए घर से बाहर गया है तो कोई छूता नहीं है। अगर थोड़ा देर के लिए घर से बाहर गया तो अच्छे से हैंड वॉश करता है, फिर उसके बाद जब हाथ अच्छे से सूख जाता है फिर उसके बाद बाबू को लेता है। तो ऐसा नहीं है, हम लोग भी मतलब बहुत देखते हैं क्योंकि अभी छोटा है ना, जब तक थ्री फोर मंथ का नहीं होगा ना तब तक थोड़ा बचा के रखना पड़ेगा। तो अभी मम्मी आ गई और drishani के लिए मम्मी को बहुत ज़्यादा माया लग रहा था क्योंकि कल drishani ना नहीं गई थी और drishani को जाने नहीं दिए क्योंकि वो परेशान करती है और वो मेरे बिना रह भी नहीं पाती है। थोड़ा टाइम के लिए तो वो रह जाएगी लेकिन बाद में ना वो मुझे ढूंढने लगती है, रोने लगती है। तो इसके लिए मैंने जाने नहीं दिया। तो मम्मी को बहुत बुरा लग रहा था और कल ना वो रो भी रही थी कि मैं भी जाऊंगी नानी के साथ। और मम्मी देखिए इतना सारा शॉपिंग करके लाई है, मम्मी ने एक दो साड़ी भी खरीदा है। तो एक दिन मम्मी नहीं थी तो देखिए बाबू परेशान किया तो कितना ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ। और अभी ना धीरे धीरे सारी चीज़ों को मैनेज करना पड़ेगा और हम दोनों को ना ऐसे ही काम करना पड़ेगा मिलजुल के, नहीं तो नहीं होने वाला है। क्योंकि drishani जब छोटी थी ना तो उस टाइम पे ना यूट्यूब चैनल था मेरा और ना ही इतना ज़्यादा प्रेशर था काम का। मैं आराम से पूरा दिन काम करते रहती थी। जब भी बाबू परेशान करते मतलब drishani परेशान करती थी तो उस टाइम पे मैं कुछ भी नहीं करती थी, छोड़ देती थी। ऐसा होता था ना कभी-कभी बहुत ज़्यादा वो भी परेशान करती थी। तो रात के टाइम पे ना जब हस्बैंड आते थे ना ऑफिस से, फिर उसके बाद मैं खाना बनाती थी, वो पकड़ते थे तो। और सुबह के टाइम पे भी ऐसा ही होता था, वो पकड़ते थे तो मैं खाना बनाती थी। उस टाइम पे तो मेरी नॉर्मल डिलीवरी थी तो प्रॉब्लम नहीं था, क्योंकि drishani जब वन मंथ की थी ना तभी मैं आ गई थी मुंबई। उस टाइम पे बहुत सारा काम रहता था, नहाने के लिए भी ना मुझे सोचना पड़ता था। <laughs> बाथरूम खुला करके मैं नहाती थी, खोल के नहाती थी, बच्चे वहीं पे मतलब drishani वहीं पे बैठी रहती थी। और जब मैं बाथरूम बंद कर देती थी ना तो वो आके ना ठक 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 ऐसे करती थी। तो बहुत सारे प्रॉब्लम मैंने भी झेला। अकेले बच्चे को संभाला इतना आसान नहीं होता है, लेकिन मैंने उस टाइम पे सारी चीज़ें अच्छे से मैनेज किया था। और इस टाइम पे प्रॉब्लम ये है ना कि एक और बच्चा है, drishani को भी देखना है, उसका स्कूल का और उसका खाना पीना, फिर उसके बाद दो दो बच्चे को मतलब संभालना, फिर घर का काम, फिर बहुत सारा काम है। अभी मेरा यूट्यूब का काम, तो ये भी काम है, इसको भी छोड़ नहीं सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों में ना बहुत टाइम निकल जाता है। और चलिए कोई बात नहीं है, धीरे धीरे सारी चीज़ें मैनेज हो जाएगी। और जब भी मैं ये सारी बातें करती हूँ ना तो एक फ्रेंड का कमेंट आता है, और मुझे पता है कि वो मेरे रेगुलर व्यूअर्स नहीं है, कि बार बार ना आप एक ही बात बोलते हो और आपकी बातें सुन सुन कर ना मैं बोर हो चुकी हूँ। तो लाइफ में जो चीज़ें चलता है ना, इंसान उसी टॉपिक पर बातें करता है। तो अभी मेरा लाइफ कुछ इस टाइप का ही है। अभी मेरा न्यू बेबी हुआ है तो अभी मेरे ब्लॉग में यही सब चीज़ें रहेगा, मैं एक्स्ट्रा कुछ दिखा नहीं सकती, मैं बाहर अभी जा नहीं रही हूँ। और, और पहले से जो फ्रेंड मेरे वीडियो देखते होंगे उनको पता होगा कि मैं ज़्यादातर घर का ही वीडियो बनाती हूँ, मेरा लाइफ कुछ इस टाइप का ही है। तो और एक फ्रेंड ने तो मुझे लेजी भी बोला था कि तुम तो बहुत ज़्यादा लेजी हो, पहले भी ऐसा ही करती थी, हाँ टाइम पे वीडियो नहीं बनाती थी और अभी, अभी भी ऐसा ही करती है। तो देखिए पहले मेरे लिए ना मेरी फैमिली है, मेरे बच्चे हैं, मेरे हस्बैंड है, फिर उसके बाद मेरा काम है और ख़ुद का हेल्थ भी देखना है। तो अगर आप किसी की तकलीफ़ नहीं समझ सकते हैं तो किसी को ऐसा मत बोलिए कि किसी को तकलीफ़ लगे। और मैं कितना लेजी हूँ क्या हूँ वो तो मेरे व्यूवर्स को पता है कि मैं लेजी हूँ कि क्या हूँ, ठीक है। मैं जितना काम करती हूँ ना शायद आप उतना काम करते भी नहीं होंगे। अकेले सब चीज़ मैनेज करना इतना आसान नहीं होता है, किसी को कुछ भी बोल देना बहुत आसान होता है। और अभी भी कुछ फ्रेंड का कमेंट आता है कि दीदी आपको आराम करना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं काम कर रही हूँ, अपना वीडियो बना रही हूँ टाइम पे, मतलब टाइम निकाल के किसी भी तरह एडिट करके। हाँ चाहे लेट हो रहा है मेरा वीडियो, थोड़ा लेट से आता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे, मेरा वीडियो रेगुलर जाए। तो अभी भी मैं काम कर ही रही हूँ, तो लेजी किसी को बोल नहीं सकते हैं। घर में बहुत सारा काम होता है, बहुत सारी चीज़ें चलते रहता है कि ज़रूरी नहीं है कि मैं वीडियो में हर चीज़ बताऊँ। तो मैं वीडियो में निगेटिव चीज़ें नहीं शेयर करना चाहती, क्योंकि इससे ना लोगों के दिमाग पे असर पड़ता है। कोई भी इंसान आपके लिए ना बहुत कीमती टाइम निकाल के आपका वीडियो देख रहा है तो उसको उसके चेहरे पे थोड़ा हंसी आना चाहिए, कुछ अच्छा पॉजिटिव चीज़ें मिलना चाहिए, ना कि उनको निगेटिव चीज़ें मिले और उनका मन और ख़राब हो। तो मैं ज़्यादा चीज़ें शेयर नहीं करती हूँ जो भी मेरे लाइफ में चलते रहता है, क्योंकि हर इंसान के लाइफ में ना प्रॉब्लम ही है अगर देखा जाए तो। तो अपनी इतनी प्रॉब्लम शेयर करके भी कोई फ़ायदा नहीं। हाँ, जो शेयर करने लायक होता है वो मैं करती हूँ। तो चलिए इस सब बातों को छोड़ते हैं। drishani को मैंने रेडी कर दिया फटाफट से, मम्मी गई drishani को छोड़ने स्कूल के लिए। और आज भी मैंने वीडियो बनाने की पूरी कोशिश की है। मैं सोची थी कि पूरे शाम तक कंटिन्यू करूँगी ब्लॉग को, लेकिन नहीं हुआ। जितना भी ब्लॉग बना उतना मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर भी कीजिए। तो ऐसे ही मैं कोशिश करते रहूँगी, छोटा ही ब्लॉग क्यों ना हो लेकिन डेली अपलोड करूँ।
गुड आफ्टरनून गाइस, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। अभी drishani गई है स्कूल, मम्मी गई है छोड़ने।
और आज ना बाबू इतना परेशान किया, इतना परेशान किया ना, सुबह चार बजे से वो परेशान कर रहा है। उसके वजह से ना मतलब मेरे सर में इतना दर्द हो रहा है ना, चार बजे से ही जगी हुई हूँ। और आजकल ना लेट भी होता है सोने में, कितना भी जल्दी काम ख़त्म हो जाता है ना, फिर भी आ, बाबू को सुलाते सुलाते ना बहुत टाइम हो जाता है। कल तो थोड़ा जल्दी सो भी गए थे साढ़े ग्यारह बजे, लेकिन ये चार बजे उठ गया। बीच बीच में भी मुझे उठना पड़ता है ना, कितनी बार उठना पड़ता है इसको फीड कराने के लिए, रोने लगता है। तो फिर आजकल ऐसा हो गया ना कि रात में मैं सो ही नहीं पाती हूँ, मतलब <laughs> बार बार ना थोड़ा सा भी ये वो करता है ना, मेरी आंखें खुल जाती है, तुरंत उठ के देखती हूँ कि क्या हुआ क्या हुआ। और सुबह ना एक घंटा मैं थोड़ा सोई हूँ, हस्बैंड सोने दिए हैं, जिसकी वजह से ना थोड़ा अच्छा लग रहा है। लेकिन अभी ना मेरा सर इतना भारी हो गया है, इतना ज़्यादा सर दर्द हो रहा है ना, अभी लग रहा है कि मैं सो जाऊँ, कोई सर का मालिश कर दे। अभी मम्मी गई drishani को छोड़ने, अभी मम्मी आएगी ना तो मालिश करवाऊँगी, फिर मैं आराम से सो पाऊँगी। और इतना हालत ख़राब हो ना, मेरी आंखें खुल नहीं रही अभी बहुत ज़्यादा, और आंखों से आंसू आ रहा है अब, और <laughs> अपने आप आंखों से आंसू आ रहा है। कभी कभी बच्चा कितना ज़्यादा परेशान करता है ना, सच में सोचती हूँ drishani को कैसे मैंने पाल लिया। आ, वो मतलब उस टाइम पे इतना प्रॉब्लम नहीं था जितना कि अभी है। अभी drishani भी बहुत ज़्यादा परेशान करती है, बहुत ज़्यादा, तो वो भी समझती नहीं है ना, बच्ची है ना, इतनी भी बड़ी नहीं है। तो अभी दो दो बच्चे को हैंडल करना अभी थोड़ा मुश्किल हो रहा है। अभी धीरे धीरे करते करते मतलब आदत बन जाएगी। और अभी ये छोटा है ना, तो छोटा बच्चा ना ज़्यादा परेशान करता है। दो तीन महीने का हो जाएगा तो इतना परेशान नहीं करेगा, आदमी को पहचानने लगेगा, बातें करने लगेगा, फिर कुछ अपने आप से खेलने लगेगा। तभी खेलता भी नहीं है ना अभी, बस परेशान करता है बहुत। तो अभी मैं जा रही हूँ आराम करने, अभी मैं नहाऊंगी नहीं, बाद में नहाऊंगी, देखती हूँ कि कब मुझे टाइम मिलता है। पहले मैं सो के अपना नींद पूरा करूँगी, नहीं तो मैं बीमार पड़ जाऊँगी, क्योंकि इस टाइम पे ना नींद लेना बहुत ज़रूरी, कम से कम छः घंटे का नींद पूरा होना चाहिए। तो स्टिचेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है, मतलब आपका रिकवरी जल्दी होगा। खाना पीना पे भी ध्यान देना है, नींद पे भी ध्यान देना है, लेकिन बच्चे की वजह से <laughs> नींद पूरा नहीं होता है सच में। मम्मी आज नहीं थी तो इतना लेट हो गया खाने में, बारह बजे मैं खाई हूँ ब्रश करके। और मम्मी रहती है तो वही बाबू को पकड़ती है, तो मैं फटाफट से सुबह मतलब ब्रश करके खा लेती हूँ और खाना भी जल्दी बन जाता है। आज तो हस्बैंड बनाया है खाना और उनको भी आज लेट हो गया ऑफिस जाने में, बट क्या कर सकते हैं, अभी इसमें ही सब चीज़ देखना है। तो चलिए अभी मैं आराम करती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से, फिर मैं इस ब्लॉग को कंटिन्यू करूँगी। अब कब मिलूँगी पता नहीं, तो चलिए अभी मैं जाती हूँ, आराम करती हूँ थोड़ा, फिर मिलती हूँ।